नमस्कार, Nirala Construction के एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का जो छत का ढलाई तक का काम किया गया है, इसके बारे में पूरा जानकारी देना चाहता हूँ। जैसे कि इस घर के कॉलम और बीम से लेकर इस घर के अंदर भी चलेंगे, देखेंगे किस तरीके से इस घर का काम को किया गया है और छत के ढलाई तक कितना रुपये का खर्चा आया है, इसके बारे में भी आप लोग को पूरा जानकारी दे दूँगा। अगर आप भी अपने बनने वाले घर के लिए प्लानिंग कर रहे हो या फिर घर बनवा रहे हो, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता चलेगा घर का निर्माण छत के ढलाई तक कैसे करवाना है और कितना रुपये तक का आपका खर्चा है वो आ सकता है, इसके बारे में जानकारी मिले। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इस बनते हुए घर के साइड व्यू के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग फ्रंट व्यू के बारे में जानेंगे, फिर घर के अंदर भी चलेंगे, साथ में जानेंगे कि कितना रुपये का खर्चा आया है। दोस्तों, 42 फीट का इस घर का साइड व्यू को रखा गया है और उसके साथ साथ यहाँ पे जो विंडो का काम किया गया है वहाँ पे देख सकते हो इस घर के लिए पहला विंडो है और ये दूसरा विंडो है। इसका काम है बॉक्स डिजाइन के साथ में किया जा रहा है, पैसा खर्चा ज़्यादा ना आए इसके लिए देखिएगा तो यहाँ पे यू शेप में ब्रिक वर्क का ही काम किया गया है, नीचे में भी ब्रिक वर्क, साइड में भी ब्रिक वर्क, सिर्फ ऊपर वाला हिस्सा में यहाँ पे ढलाई के साथ में काम है वो किया गया है। बहुत सारे लोग चारों तरफ से ढलाई के साथ काम करवाते हैं तो उसमें आपका खर्चा ज़्यादा आता है, लेबर कॉस्ट भी ज़्यादा आता है, उसके लिए फिर आपका स्पेशल सेंटरिंग वगैरह करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि साइड में जो भी विंडो है उसका काम बॉक्स डिजाइन के साथ में किया गया है। ज़्यादातर लोग आजकल इसी डिजाइन के साथ में अपना घर का काम है वो करवा रहे हैं। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से काम यहाँ पे किया जा रहा है। जैसे कि इस घर का फर्श का हाइट के बारे में जान लेते हैं तो बहुत ज़्यादा फर्श का हाइट यहाँ पे नहीं रखा गया है। ग्राउंड के लेवल से लगभग डेढ़ से दो फीट का आसपास तक का ही हाइट यहाँ पे प्राप्त है वो किया गया है। कोशिश करना चाहिए कि कम से कम ग्राउंड के लेवल से तीन फीट का ऊंचाई आपको मिल जाए। हालांकि ये जो हाइट है उसे रोड से डिफाइन किया जाता है, रोड से नापा जाता है। इस घर का जो कॉलम है इसके बारे में जान लेते हैं, बीम के बारे में जान लेते हैं, थोड़ा नज़दीक चलते हैं तो और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आप बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए। तो यहाँ पे जो घर के लिए कॉलम का काम किया गया बिल्कुल नीट एंड क्लीन और बिल्कुल फ्रेश आपको कॉलम देखने को मिलता है। मिस्त्री और ठेकेदार के द्वारा यहाँ पे अच्छा काम दिखाया जा रहा है, आप देख पा रहे हो। बिल्कुल इसका कोर भी आपको नीट एंड क्लीन बिल्कुल स्ट्रेट है वो नज़र आता है, आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो। बढ़िया काम यहाँ पे किया गया है। कॉलम का अगर साइज़ के बारे में जान लेते हैं तो इस कॉलम को 9 इंची बाई 12 इंची के साइज़ में रखा जा रहा है, ये आप देख पा रहे हो। और इसमें छः सरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। जी दोस्तों, छः सरिया सोलह एम एम का इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा है। नौ इंच बाई बारह इंच का कॉलम है। इस तरीके से कॉलम का काम आप अपने घर में कराते हो तो इजली आप अपने घर को तीन तला तक ले जा सकते हो। ये देखिए सारा जो कॉलम है साइड की तरफ उसका साइज सेम यहाँ पे रखा गया है। दोस्तों अब हम लोग जान लेते हैं कि आखिर इस घर का जो प्लिंथ बीम है उसका साइज़ क्या है और लगा हुआ सरिया इसमें क्या है। तो ये जो आप प्लिंथ बीम देख पा रहे हो इस घर के लिए, इसका साइज भी 9 इंची बाई बारह इंची का ही रखा गया है। थोड़ा नज़दीक चलकर मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखिए 9 इंची बाई बारह इंची, ये जो 12 इंची है ये डेप्थ है, ये आप देख पा रहे हो। और जो 9 इंची है वो ऊपर वाला हिस्सा है जहाँ पे इस घर के लिए ब्रिक वर्क का काम है वो किया गया है। इसमें चार सरिया का इस्तेमाल किया गया है सोलह एम एम का। जी दोस्तों, कॉलम में छः सरिया का इस्तेमाल किया गया है सोलह एम एम का, बीम में चार सरिया का इस्तेमाल किया गया है सोलह एम एम का, दोनों में आठ एम एम का रिंग का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो दोस्तों जल्दी से चलते हैं इस घर के फ्रंट एलिवेशन की तरफ और देखते हैं किस तरीके से काम किया गया है। हालांकि इस घर का फ्रंट एलिवेशन 32 फीट का है। घर का पूरा साइज की बात कर ली जाए तो 32 फीट बाय 42 फीट में बना हुआ है। घर के ऊपर में कुछ इस तरीके से अलग टाइप का काम आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। हालांकि जब काम कंप्लीट होगा तो फिर आपको दिखाऊंगा किस तरीके से इसे बनाया गया। लगभग साढ़े तीन फीट के आसपास का सामने की तरफ यहाँ पे बालकनी नजर आ रहा है। यह स्लैब का कास्टिंग आप देख पा रहे हो। सपोर्ट के लिए यहाँ पे कैंटिलीवर बीम का जो साथ है वो मिल रहा है, इसलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हो। इसके साथ साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे मेन एंट्रेंस है, उसके ऊपर में लगभग ढाई फीट के आसपास में छज्जा है वो निकाला गया है। इस घर का जो सामने की तरफ का जो विंडो है उस पर भी नज़र डाल लेंगे। अगर बहुत अच्छा विंडो बनाते हो तो आपका खर्चा वो ज़्यादा आता है। और यहाँ पे तीन विंडो का काम आप देख पा रहे हो, तीनों का काम है वो बॉक्स डिजाइन के साथ में किया जा रहा है। सबसे वाला छोटा वाला जो विंडो है वो इस घर के लिए पूजा रूम के लिए विंडो है वो बनाया गया है। तो इस घर के देखिए कुछ इस तरीके से काम है वो किया जा रहा है। यहाँ पे मेन एंट्रेंस है और इसके साथ साथ दोनों तरफ से आपको आने वाले दिन में ऊपर तला का काम होगा तो बालकनी देखने को मिलेगा। हालांकि इसके लिए डिसेंटरिंग का काम अभी तक नहीं किया गया, कुछ दिन पहले ही छत का ढलाई का काम किया गया है। उसके बावजूद आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से काम यहाँ पे किया जा रहा है। घुसने के साथ आपको वेटिंग एरिया है, उसके साथ उधर सीढ़ी है और इसके साथ साथ टोटल इस घर में आपको चार बेडरूम के साथ में hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी और पूजा रूम देखने को मिल रहा है। इस तरीके से आप देख पा रहे हो। डिसेंटरिंग के बाद आपको फिर से इस घर का वॉक थ्रू को भी दिखा दूंगा। इस घर का फर्श वगैरह का भी काम कर लिया गया है, देख सकते हो ढलाई के साथ में घर का फर्श बनाने का काम कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए इस तरीके से इस घर का काम को किया जा रहा है। बांस बल्ली हटते ही मैं आपको इस घर का वॉक थ्रू फिर से दिखाऊंगा। इसके साथ साथ इस घर का जो आप देख पा रहे हो जो अंदर का दीवार है वो पाँच इंच के साथ में यहाँ पे रखा गया है और जो बाहर का दीवार है उसे दस इंच के साथ में यहाँ पे रखा गया है। लिंटल बीम सात फीट की ऊंचाई पे है, छत का जो ऊंचाई है वो साढ़े दस फीट के आसपास में रखा गया है। दोस्तों घर का काम को तो आपने अंदर से और बाहर से देख लिया है, इसके बारे में जान लिया है। अब जानते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपया का खर्चा है वो आ चुका है। एक बात और मैं आप लोग को बता दूं कि इस घर का जो काम किया गया है, जैसे कि कॉलम और बीम का काम आप देख पा रहे हो, तो इस तरीके से कॉलम और बीम का डिजाइन किया गया है कि इसलिए इस घर को दो से तीन तला तक ले जाया जा सकता है, क्योंकि इस घर का कॉलम का साइज नौ इंच में बारह इंच का है, छः सरिया का इस्तेमाल किया गया है सोलह एम एम का। बीम भी आपने देखा प्लिंथ बीम का जो काम किया गया है उसमें भी सोलह एम एम का चार सरिया का इस्तेमाल किया गया है, साइज नौ इंची में बारह इंची का रखा गया है। तो इस तरीके से कॉलम बीम का प्रयोग करते हुए बहुत ज़्यादा दूरी पे कॉलम ना लगाते हो, इसलिए आप अपने घर को तीन तला तक ले जा सकते हो।
दोस्तों, अब तक का लगा हुआ पूरा खर्च के बारे में जान लिया जाए तो इस घर के ठेकेदार के अनुसार इस घर को बनाने में लगभग बारह लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास तक में खर्चा है वो आ चुका है। याद रहे, बारह लाख तीस हज़ार में लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को भी इंक्लूड किया गया। मतलब अब तक का टोटल खर्चा मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। जैसे ही इस घर का डिसेंटरिंग का काम किया जाएगा, फिर मैं आपको इस घर का वॉक थ्रू लेकर आऊँगा। इसके साथ फिर प्लास्टर वगैरह का काम किया जाएगा, पुट्टी का काम किया जाएगा, पेंटिंग का काम किया जाएगा, फर्नीचर वगैरह का जो भी काम किया जाएगा, आने वाले दिन में मैं आप लोग को अपडेट देता रहूँगा। हालांकि पहले भी मैंने आप लोग को इस घर का काम को दिखाया हुआ था जब इस घर का काम को प्लिंथ लेवल तक किया गया था। ये इस घर के लिए दूसरा या फिर तीसरा वीडियो है, दो वीडियो पहले मैंने आप लोग को दिखाया हुआ है। तो आने वाले दिन में भी इसका अपडेट देते रहूँगा। बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और हमारे पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।